सिक्षकों को तिलक लगाना और हाथ में कलावा बांधना पड़ा भारी इस्कूल प्रभंदन ने बिना नोटिस दिये आठ सिक्षकों को हटाया नौकरी जाने पर सिक्षक बोले हिंदू होने की मिली सजा सिक्षकों के आरोप पर स्कूल प्रभन्दन ने साधी चुपी बिना नोट इस नौकरी से हटाने पर सिक्षकों ने खुला मूर्चा गोरखपुर के बढ़हल गंजिस्तिदेक निजी स्कूल में हरान कर देने वाला मामला सामने आया है जहां सिक्षक के मंदिर में टीचरों और छात्रों को तिलक लगाना का लावा बांधना और भारत माता की जय बोलना मना है जिहां चौकी अमध ऐसा आरोप स्कूल के उनाठ सिक्षकों ने लगाया है जुने बगएर किसी नोटिस के स्कूल से निकाल दिया गया स्कूल से निकाए ले गई सिक्षकों का आरोप है कि उन्हें हिंदू होने की सजा मिली है क्योंकि स्कूल में राष्ट्रिगान भारत मातक की जुय तिलक लगान और कलावब बांधना प्रतिबंदी थे इन्ही बातों का ये सभी सिक्षक काफी समय से विरोध कर रहे थे जिससे नाराज हो कर स्कूल प्रसाश्वन ने उन्हें नौक्री से निकाल दिया है परिशक बनाया गया था अंग्रेजी कोड 970 जब मैंने प्रधनाचार से का कि मुझे मुझे मुक्त कद यह अनिवारी डूटी है क्योंकि मेरे उपर F.I.R हो सकता है उन्होंने जाने से मना कर दिया और अगले ही दिन दो दिन के बाद उन्होंने मेरा निसकांस्ट दिया सर क्योंकि उनके उनके विद्यालव प्रबंधर और परधन चार्या कि खिलाप कोई जाही नहीं सकता जैसे चाहते हैं वैसे रखते हैं पूरा बेदना पीड़ा हम अध्यापकों को देते हैं और यह वज़ा भी हो सकती है कि हम लोग तीलक लगा कि आते हैं रक्षा सुत्र ल हाला कि सिक्षकों का कहना है कि स्कूल प्रसाशन ने कुल 11 टीचरों को नौकरी से निकाला है जिन में से 8 हिंदू समुदाइसे हैं और 3 सिक्षक मुस्लिम है जिन मुस्लिम सिक्षकों को निकाला गया है उनकी रिटार्मेंट की उम्र हो चुकी है मगर बाकी हिंदू सिक्ष प्रभंदन ने अनुसाशन और अन्य बातों को लेकर निसकाश्वित की बात कर रहा है लेकिन इसके लिए ना तो कोई नोटिस दी गई है और ना ही कोई सूचना मामला तो सबसे बड़ा यह है कि बिना कारण का स्कूल से बिना नोटिस दिये हुए हम लोगों को निकाल दिया गया है और निकालने का सबसे प्रमुख कारण यह है कि जितने ग्यारज सिच्छक वहां से निकले हैं उन्हीं सिच्छों में हिंदू सिच्छों को ही टार्गेट बना गया है और दोपी पहन के आते हैं कि एप जामा जो है उनका अगणाव भूतने से ऊपर रहेंाता है किसी हिंदूर्ग का इसफिया है अए करí करते दाखते हो लोग को यहां am इस लिए उनको निकाला गया था बाकी आठ टीचर ऐसे हैं जो हिंदू के ते साथ यह है इसक्षकों को नौकरे से निकाले जो आने के बाद इसकूल के कुछ इचात रभिया प्रसाशन नंके खिलाफ हो गए हैं और खुलकर अपने सिक्षक का साथ दे रहे हैं मुझे शबनम मेमोरिल इंटर कॉलेज बढ़ाल गंच जहां मैं काफी पहले से पढ़ता आ रहा हूं और मुझे पहले तिलक के लिए बना नहीं किया जा रहा था बट अब एक सरोज सिंग जो अभी आई हैं पधाना चारिया है उनके द्वारा उनके द्वारा उनके द्वारा जो मुझे तिलक के लिए पहले मना किया गया अभी कुछ महिने पहले पहले सी नाम काटकेo से निकाल देंगे कैसे अनुसासन को तोड़ सकते हैं हमारे जो पूरे इसको नुसास से पहले उनका शिलेबस खत्म होता और दो तीन मेने पहले इसे तैयारी वह लोग कराना चालू कर देते क्यों वह और किसी का सिर्फ नहीं होता था हाला कि इस बारे में जब श्रबनम मेमोरियल स्कूल के प्रबंदर फयास से बात करने की कोशिश की गई तो उन्होंने कुछ भी कहने से इंकार कर दिया स्कूल प्रबंदन का जड़ाव किसी पार्टी से बताया जो रहा है से में स्कूल प्रबंदन के मंशा सवालों के घेरे में हैं अब ये मामला डियाई ओएस अमरकांत सिंग के पास पहुंच चुका है और उन्होंने इस पूरे मामले में जाजकर कारवाई की बात कह रहे हैं जो हमारा बोड़ द्वारा निर्धारी स्वेमय का डिटेल है परड़े का जो कारकरम होता है उसका पाला नहीं किया जा रहा है और कुछ और इस बताया गया कि वहां पर कारकरम शादी विवाज से भी कारकरम कराया जाते हैं और किसी तरीके का और भी कुछ भेदवाव की चीज़ें बताई बच्चे ने इन विद्वों पर कलमा एक टीम को भेज करके चेक कराता हूँ तो कि ही सुनिशित है कि जो मानता होती ही विद्वाव नहीं पहरों लाया जा सकता है भी मानता के सर्थों के लन्गन के लिए कारवाही का प्रावधान है उसके तद खड़ी कारवाही की जाएगी स्कूल प्रबंदक के तुकला की फर्मान से चर्चाओं का बाजार गर्म हैं क्योंकि स्कूल के कुछ टीचरों को सिर्फ इसलिये नौकरी से निकाला गया क्योंकि वो तिलक लगा कर और कलावा बांध कर स्कूल आते थे और राश्ट्रगान और भारत मादा की जुय का समर्थ कर रहे थे मामला प्रसाशुनिक अधिकारियों के संग्यान में आ चुका है अब देखना होगा कि स्कूल प्रसाशन के खिलाब सिक्षा विभाग किस प्रकार का संग्यान लेता है पंजाब के स्टिडी वी के लिए गोरखपुर से रुद्र प्रतायप सिंग की हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन् देवाद